हेलो गाइस, मैं हूं मनीष कुमार योगाचार्य। आज हम सीखने वाले हैं भ्रामरी प्राणायाम। भ्रामरी प्राणायाम करने के लिए सुबह का समय और शाम का समय, यानी कि सूर्योदय समय और सूर्यास्त समय, ये दोनों समय ही बढ़िया हैं। इनमें अगर सुबह के समय आप करते हैं तो लाभ ज़्यादा होगा। भ्रामरी प्राणायाम करने के लिए, या ये कह सकते हैं कोई भी प्राणायाम करने के लिए, सुंदर और साफ स्थान हो, एक yoga मैट या दरी बिछी हुई हो, उस पर आप किसी भी ध्यानात्मक आसन में जैसे पद्मासन, सुखासन या सिद्धासन में बैठ करके कोई भी प्राणायाम कर सकते हैं। भ्रामरी प्राणायाम करने के लिए ध्यान रहे आप पद्मासन में बैठ गए हैं, कमर सीधी रहेगी, कमर को टाइट नहीं रखना। उसके बाद दोनों हाथों से, यानी कि दोनों कोहनियों को कंधे के पैरेलल, कंधे के बराबर रखते हुए अंगूठे से कानों को बंद करेंगे और दूसरी और तीसरी बीच की दोनों उंगलियों से आंखों को बंद करेंगे। ध्यान रहे इसमें गहरा श्वास भर के और मुंह बंद रखते हुए नाक से, नासिका से म का उच्चारण करते हुए, जैसे म बोलते हैं, अगर हम बोलेंगे मुंह बंद करके म बोलेंगे, कैसे बोलेंगे? इस प्रकार। आपको बीच की दोनों उंगलियां आंखों पर रहेंगी, अंगूठे से कान बंद रहेंगे ताकि बाहर का शोर शराबा आपके कानों तक ना आए। गहरा श्वास भरना है और म का उच्चारण करना है, या आप ये कह सकते हैं ओम का उच्चारण करना है। गहरा श्वास भरते समय ध्यान रहे कि अनावश्यक जोर नहीं लगाना, जितनी आपकी क्षमता है, जितनी आपकी कैपेसिटी है, उतना ही श्वास भरें। ऐसा हो सकता है कि आपके पास में बैठने वाला व्यक्ति ज़्यादा देर कर पा रहा है या आप श्वास भर करके ज़्यादा देर कर पा रहे हैं। जरूरी नहीं है कि सभी एक साथ शुरू करें और एक साथ खत्म करें। किसी का श्वास ज़्यादा होता है, किसी का कम होता है, तो इसलिए इस समस्या में ना पड़ें, इसमें टेंशन में ना रहें कि मैं कम देर कर पा रहा हूँ और ये ज़्यादा देर कर पा रहा है। जितना आपका श्वास है उतना ही आप कर पाएंगे। श्वास जब खत्म होने लगता है, जब लास्ट होने लगता है, उस समय भी अतिरिक्त जोर नहीं लगाना। कोशिश ना करें कि जब आप म पूरा करने वाले हैं, श्वास पूरा होने वाला है, उस समय आप और ज़्यादा जोर लगाने की कोशिश करें, ऐसा नहीं। ऐसा करने से जो प्राणायाम का वास्तविक लाभ है वो नहीं मिल पाता है। इसलिए बिल्कुल शांत होकर के और प्राणायाम करते समय आपके मन में अनावश्यक बातें ना आए, तनावयुक्त बातें ना आए। जो बातें आपको तनाव देती हैं उनको एकदम भूल करके, बिल्कुल माइंड से निकाल करके और एकदम शांत होकर के बैठे। प्राणायाम का लाभ तभी है जब आप एकदम शांत चित्त होकर के बैठते हैं। चलिए प्राणायाम कैसे करते हैं सीखते हैं। इसके लिए आप पद्मासन में या सुखासन में बैठे हैं। अब आप दोनों अंगूठे से कान को बंद करेंगे और दोनों उंगलियों से आंखों को बंद करेंगे। इस प्रकार आंखें और कानों को बंद कर लेंगे। अब धीरे से गहरा श्वास भरना है और मुंह को बंद रखते हुए होठ मिला करके रखने हैं और म बोलना है। इसे लगातार आठ से दस बार करेंगे। श्वास लीजिए। प्राणायाम करने के बाद आंखें एकदम से नहीं खोलनी है। पहले दोनों हाथ घुटनों पर रखें, एक गहरा श्वास लें कुछ समय रोकने के बाद श्वास छोड़ें। अब दोनों हाथों को रब करते हुए दोनों हाथों को अच्छे से रब करें और दोनों हथेलियों को आंखों पर रख लें। अब धीरे से दोनों हथेलियों को कानों की तरफ ले जाएं और चेहरे की मालिश कर लें। फिर धीरे से आंखों पर हाथ रखते हुए आंखें धीरे से खोलनी है। ये तरीका है भ्रामरी प्राणायाम करने का। अब हमें ये मालूम होना चाहिए कि भ्रामरी प्राणायाम करने से लाभ क्या क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं, भ्रामरी प्राणायाम के अभ्यास से क्रोध, चिंता, अनिद्रा और blood pressure ठीक होते हैं। भ्रामरी प्राणायाम प्रतिदिन करने से स्मरण शक्ति बढ़ती है और लंबे समय तक याद रखने की क्षमता भी विकसित होती है। भ्रामरी प्राणायाम करने से तनाव और स्ट्रेस जैसी समस्याएं भी दूर होती हैं। भ्रामरी प्राणायाम करने से arthritis, थायराइड और डायबिटीज में भी बहुत लाभ मिलता है। भ्रामरी प्राणायाम करने से जो लोग नकारात्मक सोचते हैं उनके विचारों में परिवर्तन आता है और वो धीरे धीरे सकारात्मक होने लगते हैं। इसलिए हमें भ्रामरी प्राणायाम का अभ्यास प्रतिदिन करना चाहिए। भ्रामरी प्राणायाम करते समय बस आपके पास एक साफ सुथरा स्थान हो, एक दरी या yoga मैट हो और समय सुबह के समय और शाम के समय आप किसी भी समय कर सकते हैं। भ्रामरी प्राणायाम को हम दस से पंद्रह मिनट तक कर सकते हैं।